जम्मू कश्मीर में चुनाव के ऐलान के बाद bjp सक्रिय हो गई है और bjp एक्टिव मोड में है। आज रविवार है और रविवार को bjp की एक अहम बैठक होनी है जम्मू में, जम्मू bjp हेडक्वार्टर में, जहां जो bjp की स्क्रीनिंग कमेटी है, जो bjp की Election कमेटी है, वो प्रदेश के सभी जिला अध्यक्षों से मिलेगी। हमारे साथ Kavinder Gupta है, फॉर्मर डिप्टी सीएम है, वरिष्ठ नेता है। कविंदर जी, Election आते ही आप एकदम सक्रिय हो गए, एक्टिव मोड में आ गए।
नहीं, हम शुरू से ही सक्रिय रहते हैं। कोरोना काल हो या किसी तरह का भी समय हो, भारतीय जनता पार्टी हमेशा से सक्रिय रही है जम्मू कश्मीर में। जहाँ तक Election का सवाल है तो स्वाभाविक बात है कि एक राजनीतिक पार्टी होने के नाते Election मोड में है और जीतने के लिए Election लड़ना है। सरकार पहले भी हमारी ये गठबंधन में थी, लेकिन अब अपने तौर पर सरकार बना पाए, इस तरह का हमारा प्रयास है।
आज क्या कुछ मीटिंग में रहेगा? जी कृष्णा रेड्डी जी आ रहे हैं, क्या कुछ आप फीडबैक लेंगे जो जिला जिला के आपके अध्यक्ष हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी Election जब लड़ती है तो पूरे दमखम के साथ लड़ती है और उसमें रणनीति बनती है, बाकायदा एक एक विधानसभा को फोकस करके काम किया जाता है, उसी आधार पर रणनीति भी बनेगी। और स्वाभाविक बात है कि जो तीन फेज में Election हो रहे हैं, अठारह, पच्चीस और एक अक्टूबर को, उसके लिए कैंडिडेट्स की सिलेक्शन भी होनी है। विभिन्न पहलुओं को जानते हुए उस पर विचार भी किया जाएगा, तो इसी तरह की गतिविधि वहाँ पर रहती
आज क्या फीडबैक लिया जाएगा जिला प्रधानों से कि किस तरह की बैठक?
है। जी जी स्वाभाविक बात है कि पहले भी इस प्रकार की कई एक्सरसाइज की गई हैं, सर्वे भी रहता है और जिला अध्यक्ष जो रहते हैं या जिला की जो टीम रहती है उनसे भी फीडबैक ला के, क्योंकि Election उन्होंने लड़ाना है, क्या उनकी फीडबैक है, उसी आधार पर सीटों का आवंटन होता है।
एक आखिरी सवाल कविंदर जी, उमर अब्दुल्ला का बड़ा बयान आया है कि जैसे ही सरकार बनेगी हम सबसे पहले 370 वापस लाएंगे।
देखिए, उनके बस की बात नहीं है, लोगों को गुमराह कर रहे हैं। पहले भी कहते थे कि तीन सौ सत्तर हटेगी तो ये कर देंगे, लेकिन ये संसद का प्रेरोगेटिव है, उन्होंने ही इसको हटाया है और पूरे सिस्टम के साथ हटाया है। तो मुझे लगता है लोगों को गुमराह कर रहे हैं और वहाँ की जनता भी समझती है कि तीन सौ सत्तर हटने के बाद इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हर फील्ड में एक अच्छा हुआ है। तो अलगाववाद, भ्रष्टाचार, आतंकवाद, परिवारवाद, रोज़मर्रा के कैलेंडर, हुर्रियत, जमायत जो वहाँ पर अफरा तफरी का माहौल बनाती थी, वो आज नहीं है। लोगों ने इनको जो हमारे दो पूर्व मुख्यमंत्री हैं इस Election में हराया है, खुद समझना चाहिए।
तो पहली लिस्ट कब तक आएगी अब, क्योंकि Election बहुत पास है?
देखिए, बीस इक्कीस को नोटिफिकेशन होगी, उसके पास आसपास आने ही चाहिए, तभी तो Election लड़ेंगे।
तभी तो Election लड़ेंगे। और उमर अब्दुल्ला गुमराह कर रहे हैं लोगों को 370 के नाम पर, यह दावा कर रहे हैं जम्मू कश्मीर के पूर्व उप मुख्यमंत्री और वरिष्ठ नेता कविंद्र गुप्ता। कैमरा पर्सन पवन चौधरी के साथ अजय बाशलो, ABP news, Jammu.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.